नमस्ते बच्चो운, आज एम कुछ आकरतियां बनाना सीखेंगे, कुछ भी अक्षा भिलिपने से पहले हमें आकरतियां बनानी आनी चाहिए जब हमें कुछ टेडी, मेडी, गोल, छोको, सीथी, आडी, आधा गोला, पूरा गोला इस तरह की आक्रतियां बनानी आजाए दी तो हम हिंदी के ख़ग करना से आना, इसकी ABCD और गाइट के गिंते इस सब हम लिख पाएंगे, तो लिखना सीखने से पेले, हमें इभिन अप्रकार की आधरतियां बनानी सीखनी होगी अभ जatamente यह पूरा गोला है तो गोला बनाना हम पे as я चिंगे हमारे घर में कोई प्लेट होती है, खानी होती है, कोई गटोरी है, कोई टपी है, इसी भी चीज को हम ले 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 और उसको स्लेट पे यो रख करके और पूरा उसको यह बोल कुमाएंगे, उसके चारा तरफ कुमाएंगे ऐसे, दीरे दीरे ऐसे, तो कुमाएंगे, अब ये गोल बन गया, अब जब इससे गोला बन गया है, तो इसको बार-बार हम इसको रिपीट, गोल-बोल इसके उपर बनाते चले जाएंगे, ऐसे जब हम लिए बारगार इसको बनाते से ले जाएंगे तो हमारी आदत बन जाएगी कि नो गोर आपरपी बनाना सीख जाएंगे इस तरह से हम सीधी रेखा, खड़ी रेखा कैसे बनाना सीखेंगे या तो हमारे पास कोई लगडी हो, उसकी साहिता से बना सकते हैं या जासर कोई सीधी किनारी की डबी हो, उसे भी हम सीधी आपरपी बना सकते हैं जासर कि मैं यह बना रही हूँ, इस डबे से बना रही हूँ, यह सीधी हो इसको सीधा रखा और यह सीधी इसके सहारे से हमने यह लाइन बना दी तो ये हम सीधी खड़ी लाइन बनाना सीख जाएंगे अब इसको हम बार-बार लिखते जाएंगे इसी के उपर अब जब हम इसके उपर यू लिखते जाएंगे तो ये खड़ी देखा बनाना हम सीख जाएंगे यहां हमने बार-बार बोल कुमाया तो हम बोला बनाना सीखें और ये हमारी खड़ी लाइन क्या हो गई? खड़ी लाइन ये हो गया हमारा बोला ब्रत और ये खड़ी लाइन अब हमें सीखने खड़ी लाइन, आड़ी लाइन बनाना इसी तरह से वापस इस डपी कांपर यूँ कर रहे हैं और ऐसे बना रखें और इसको यो बना गिना ये हमारी पड़ी लाइन हो गयए इस तरह से इसको बार बार एसना पर लिकते चभी जाएंगे तो ये हमारी पड़ी लाइनम बनाना सबूझ जएंगे अब ये आड़ी लाइन मेरी सैड करें चयूब개 है यह मेरी तरफ लाइन है यह के कशलेंगे एस ना चला से क्वे को हम तेडा रखनेंगे यह पकती है यह स्केल है उसकी हम सहाथा ले सकते हैं तो ऐसे हम ऐड ओसे हमेलाई जानागा स्क्राइँ जब ऐसे सब बन रहें यह यह इन बस्तै बनारीा क्यों ले रहा है क्योंकि अभी हमें आकरती बनानी नहीं आ रही है इसलिए इससे बनाने के बाद में हम उसको बार बार उसके उपर लिखते जाएंगे तो हम वो शेट बनाना सीख जाएंगे कोई अक्षर लिखने से पहले आकरती बनानी आनी चाहिए जब इस तरह के शेट बनाना हम जीख जाएंगे तो हम ऐसे अना, A, B, C, D, G, T, सब कुछ लिख पाएंगे अब यह है आड़ी लाइन, इस सैड मेरी सैड है चीज़ी होगे अब यह बैरदार हम इसके उपर लिखते चले जाएंगे आड़ी लाइन के उपार, पड़ी लाइन के उपार, खड़ी लाइन के उपार, भोले के उपार तो रोज-आखिन होगा, रोज रोज हमें ये लिखना होगा, रोज-रोज हमें ये रिखना होगा, रोज-आमने होगा एपनी खुफी पर , पाटी में तो मुलाँ पने ये अभ्यास करने से, अफ्षर बनाना सीव जाएंगे। इसी तरह से ये दूसरी आड़े लाइन है विप्रिती सामें मेरी विप्रिती सामें जैसे ये मेरी साइड होगी तो ये मेरी आड़े लाइन और ये आपकी साइड माल लेते हैं तो ये आपकी आड़े लाइन होगी और ये आड़े लाइन होगी पारे कार हो ही आफ़कृतियों को रोज बनाएंगे। heißt उनके उपर बार present उसलिए यगे। बारो इस खोथ चायेंगे। प्यास करने सेत्प मुस कले तो मिश्चन बनाना शीख जाएंगे तो तो हम चुठ काून के सेत्ध हैं नला से कशक्षम लिक काई गरे। तो कोई भी गोल उसको ले कर गे और हम उसको यह रख कर गे और उसका आधा बनाएंगे तो यह आधा बोला हो गे और इसको यह बार बार खोड़ते चाहिए यह हुआ आधा उतला इसी तरह से इस गोले को उन्टा गोला भी बना सकते हैं ऐसा और इसको बार-बार इसके ऊपर एकांते बनाते जाएंगे अबढम से और अवियास काने से इना उपर की अभ्यास हो जाता है अब आधा भूला ओपर की साइड भूला था पीर ये की साइड भूला है अब ये हम बना रहे हैं, इधर पुलावा गोला, मेरी साइट, और इधर ये आपकी साइट पुलावा गोला, ये उपर नीचे का गोला हो गया, इस तरह से विभिन आकरतियां हम बनाना सीखेंगे, तो ये हमारी आकरति बनाने से हम अपने अक्षरों का निर्मार ये हम तरह से ये आधर गोलावा गोलावा कराएंगे, तो इस तरह से हम अक्षरों का निर्मार करपाएंगे, इस तरह से तीन बनाने के लिए दो आधरित गोले बनाने पड़ेंगे, घंग्यावाद बच्चो